अब हम देखते हैं कि determinant क्या होता है। Determinant बेसिकली एक matrix के अंदर कुछ आप अरिथमेटिक ऑपरेशंस करते हैं और उन अरिथमेटिक ऑपरेशंस की बेस पे आपके पास एक वैल्यू आती है जो determinant होती है। Let's look into it. Determinant जब आप निकालते हैं तो आपके पास कुछ एक ये एक matrix है टू बाई टू का जिसकी वैल्यू है वन टू थ्री फोर, यानी कि ये टू बाई टू का matrix है, ये इसकी वैल्यूज है वन टू थ्री फोर। इसके determinant को शो करते हैं ए के इर्द गिर्द दो लाइनें लगा के, ठीक है, ये इसका ए का determinant है। अब ए एक को चार से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस तीन को दो से करेंगे तो हमारे पास आपका determinant जो है वो आ जाएगा। अगर इसको इक्वेशन की फॉर्म में देखें, ए मेरे पास एक matrix है जिसके अंदर ए और बी, बल्कि नहीं बी सी डी, अगर मैं ऐसे लिखूं तो इसको आप कह सकते हैं ए का determinant is equal to A multiplied by D minus B multiplied by C, simple, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास determinant की जो है वो वैल्यू आ जाती है। ये इसकी इक्वेशन है, राइट। अब determinant होता क्या है इसको और भी डिटेल में देखते हैं। आपको पता है कि कोई भी आपकी जो वैल्यू है, से फॉर एग्जांपल आपके पास ये एक matrix है। Matrix क्या होते हैं, ये एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है जो मैंने कल आपको बताया था। मिसाल के तौर पे अगर मेरे पास एक इस तरीके से ये एक यूनिट वेक्टर है, इसको मैं 90 डिग्री पे रोटेट करता हूं, ठीक है, 90 डिग्री पे रोटेट करने के बाद क्या होगा, इसका ये हाल हो जाएगा। मिसाल के तौर पे यहाँ पे आई आ जाएगा, यहाँ पे जे आ जाएगा, ठीक है। अब ये इसका determinant मालूम करते हैं। ये matrix क्या बनता है, मैंने कल भी आपको बताया था, आई हैट ये है और ये जे हैट है। इसका matrix बनता है जनाब ज़ीरो एंड माइनस वन और वन ज़ीरो, ये matrix है। इसका determinant निकाल के देखते हैं, ठीक है। हमारे पास ये वाला matrix है, इसका determinant निकाल के देखते हैं। Let's see, zero multiplied by zero minus minus one multiplied by one, तो ये हमारे पास क्या आता है, ज़ीरो माइनस, ये मेरे पास क्या है, minus one multiplied by one minus one, ठीक है। इसका मतलब है हमारे पास जो determinant है वो प्लस वन है। समझ आ गई बात की, प्लस वन या वन। अब determinant है क्या, मैं अब आपको बताता हूं। जब कभी आप कोई ट्रांसफॉर्मेशन करें, से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक आई वेक्टर है, ये जे वेक्टर है, जे हैट और आई हैट, इनका अगर मैं एरिया काउंट करूं तो ये मेरे पास एक एरिया आता है। ये जो रेड शेडेड कलर मैं आपको दिखा रहा हूं, ये सारे का सारा आपका जनाबे वाला एरिया है, ठीक है। अब आफ्टर द ट्रांसफॉर्मेशन 90 डिग्री पे जब मैंने रोटेट किया तो मेरे पास जो इसी का एरिया आया, से फॉर एग्जांपल that was, सिर्फ रोटेट हुआ है ना, एरिया तो उतना ही रहा है, ये वही एरिया सिर्फ रोटेट किया। इसका मतलब जो डिटर्मिनेंट है ना वो चेंज इन एरिया को बताता है। यहां पे कोई चेंज नहीं आई ना रोटेट करने से इसमें, इसका मतलब है 90 डिग्री रोटेशन की ट्रांसफॉर्मेशन कोई भी चेंज नहीं लाती। 90 डिग्री रोटेट करने से आपकी किसी भी चीज़ पे फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक इसका डिटर्मिनेंट आया, यानी कि कोई फ़र्क नहीं पड़ा, जो एरिया था वो वैसे का वैसा रहा। अगर ये एक से कम हो जाता एरिया तो इसका डिटर्मिनेंट कम हो जाना था। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक डब्बा है, ठीक है, जब मैंने इसको ट्रांसफॉर्म किया ये आधा रह गया, तो इसका मतलब है जब ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई, ये एक matrix आ गया मेरे पास, इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा 0.5, यानी कि ये 0.5 कम हो गया, ठीक है। और अगर 0.5 कम होने के साथ साथ इसका एक और काम हो, जैसे ये वाला मेरे पास डब्बा है, ठीक है, अब इसको मैंने क्या किया, ये है इसका एक नंबर कोना, ये चार नंबर कोना, ठीक है। अब क्या हो, ये एक तो आधा हो जाए इससे, और दूसरा क्या हो इसके साथ कि चार इस साइड पे आ जाए, एक इस साइड पे, यानी कि फ्लिप कर जाए। अगर ये फ्लिप करेंगे इसका डिटर्मिनेंट फिर भी 0.5 है, लेकिन माइनस के साइन के साथ। क्यों? क्योंकि चार ने घूम के, मतलब चार घूम के इस साइड पे गया है और फिर आपके पास जो है वो उसका डिटर्मिनेंट आया। अक्सर औकात आपने देखा होगा जब आप तस्वीरों को छोटा बड़ा कर रहे होते हैं आ, किसी भी एक पावर पॉइंट के अंदर या डिफरेंट अदर एग्जाम्पल के अंदर आपने देखा होगा, तो क्या होता है आपके पास एक, एक, एक एरिया जो है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूं, मैं यहाँ पे आपके सामने कोशिश करता हूँ कि आपको एक ऐसी एग्जाम्पल दी जाए which is very helpful for you guys. और let me give you an example, just give me one second. बल्कि इसी के ऊपर ही मैं एक इमेज को कॉपी करता हूँ, जस्ट वन सेकेंड, और उस इमेज का मैं आपको डिटर्मिनेंट बताता हूँ कि किस तरीके से आपको फाइंड आउट करना है। से फॉर एग्जांपल कोई भी आप इमेज लें, मेरे पास असल में इंटरनेट की स्पीड स्लो है तो इस वजह से इमेजेस जो हैं वो कॉपी इमेज मैंने की, ये कॉपी इमेज मेरे पास आ गई, ठीक है। अब आप गौर कीजिएगा, ये जो इमेज मेरे पास आई है इसी को अगर मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूं, मैंने इमेज में कोई रद्दोबदल नहीं की, तो इसका डिटर्मिनेंट क्या है मेरे पास, इसका डिटर्मिनेंट है वन, यानी कि नो चेंज। अगर मैं इसको पकड़ के यहां से आधा कर दूं तो ये अब डिटर्मिनेंट इसका हो गया पॉइंट फाइव, ठीक है। एक और काम, अगर मैं इसी इमेज को पकड़ूं और इसको इस तरीके से बहुत छोटा कर दूं तो ये मेरे पास ऐसे ही रहेगी। बाय the way मैं देखता हूं अगर ये मेरे से फ्लिप होती है, let me सी, फ्लिप, हॉरिजॉन्टल। अब आप चेक करें, ये मेरे पास एक तो छोटा एरिया हो गया, दूसरा ये मेरे पास फ्लिप हो गई इमेज, यानी कि ये इमेज ऐसे उल्टी होके मिरर इमेज आ गई है। तो ये अब आधा हिस्सा तो हो गया, लेकिन साथ में माइनस का साइन लगेगा। तो यूजुअली आपके जितने भी मैट्रिक्सेस, अ, matrices होते हैं उनके डिटर्मिनेंट आप इस तरीके से लिखते हैं। और डिटर्मिनेंट को फाइंड करने का तरीका मैंने आपको बता दिया कि डिटर्मिनेंट होता क्या है। बेसिकली जब भी कोई ट्रांसफॉर्मेशन में चेंज आएगी, उस चेंज का जो इम्पैक्ट होता है on the area of your matrix, उसको हम बोलते हैं डिटर्मिनेंट। अब इसकी एक और बात आपको समझाता हूं कि हमेशा ऐसा नहीं होता कि रोटेट हो रही है चीज़ें, कभी कभार ये स्क्वीज भी कर जाएगी, कभी कभार ये बड़ी हो जाएगी। अगर ये बड़ा हो जाए एरिया, मतलब यहाँ से ये एरिया दुगना हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो एरिया है ये बेसिकली इसका डिटर्मिनेंट टू हो गया, ठीक है। So this is how you can actually imagine. और ये एरिया कैसे आप मापते हैं, आपके पास इस तरीके से जो भी वेक्टर होगा उसके वाई और एक्स इनको मिला के जो डब्बा बन रहा है, और ये डब्बा मैं नहीं बना रहा, हमने कल थ्योरेटिकली देखा था कि ये डब्बे ऑटोमेटिकली बनते हैं जब आप डिफरेंट पॉइंट्स को एक two real coordinate two dimensional plane के अंदर लेके आते हैं। तो ये जो डब्बे हैं ये एक एरिया को शो कर रहे हैं, ठीक है। और अगर चार डब्बे मिलते हैं तो कितना एरिया होगा और बाकी कितना एरिया होगा। बेसिकली आपने ये एरिया फाइंड आउट करना होता है, तो इसी को हम डिटर्मिनेंट बोलते हैं। और डिटर्मिनेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और आपको, अ, डिटर्मिनेंट समझना इस वजह से भी ज़रूरी है क्योंकि आपने matrix के डिफरेंट ऑपरेशंस जो हैं उनमें determinants को यूज़ भी करना होता है। और यूजुअली क्या होता है, जिन बंदों को determinants की समझ आ गई है ना, वो बेसिकली ग्राफिक डिज़ाइनिंग के सॉफ्टवेयर्स के अंदर ईजिली इन चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। They know कि जब हम रोटेशन को माइनस में करते हैं तो वो एंटी क्लॉकवाइज हो जाता है, प्लस में रोटेट करते हैं तो वो क्लॉकवाइज हो जाता है। जैसे मेरे पास इसी एग्जाम्पल के अंदर जो मैंने आपको तस्वीर दिखाई है, अगर आप गौर करें, तस्वीर जो मैंने आपको दिखाई है, अगर आप उस पर गौर करें, यही वाली तस्वीर को अगर मैं, यही वाली तस्वीर को अगर मैं राइट क्लिक करके इसको रोटेट करता हूँ 90 डिग्री पे, तो ये इस तरीके से रोटेट होगी। अगर इसको मैं फ्लिप हॉरिजॉन्टल करता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से होगी। सो नेगेटिव वैल्यूज़ का मतलब यह है कि उसको उठा के दूसरी साइड पे ले जाना। और ये चीज़ें आपको डेटा ऑगमेंटेशन के अंदर बड़ी हेल्पफुल साबित होती हैं। So this was determinant. Hopefully आपको समझ आ गई होगी डिटर्मिनेंट की। अभी मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि जब भी आप डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करें तो उसकी इक्वेशन ज़रूर देखिएगा। सादा एरिया को मेजर करना ईजी है, लेकिन डिटर्मिनेंट के थ्रू आप मल्टीपल मैट्रिसेस का भी जो एरिया है वो मेजर कर सकते हैं, ठीक है। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ, अगर एरिया कुछ इस तरीके से होगा तो आप कैसे मेजर करेंगे, अगर एरिया कुछ इस, इस तरीके से होगा आप कैसे मेजर करेंगे, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन है ना। अगर एरिया सर्कुलर होगा तो कैसे मेजर करेंगे, ऑब्वियसली ज्योमेट्री भी इसी के अंदर इन्वॉल्व है, आप रेडियस फाइंड आउट करेंगे और उससे उसके थ्रू आप एरिया देख लेंगे, ये भी एरिया होता है, ठीक है। सो आप बेसिकली इन चीज़ों की बेस पे डिफरेंट एरिया को फाइंड आउट करते हैं और वो डिटर्मिनेंट होता है। और जिसका जो मैट्रिसेस का फार्मूला मैंने आपको बताया है दैट इज़ वेरी इजी कि आप A cross D minus B cross C, this is determinant.